guitar की खोज आठवीं शताब्दी के आसपास हुई थी। माना जाता है कि guitar की खोज सबसे पहले यूरोप में हुई थी। तब इसे वीणा के नाम से जाना जाता था। इधर कई लोगों का यह भी मत है कि guitar की खोज प्राचीन ग्रीक में हुई। आम धारणा है कि उस दौर के लोगों को संगीत का काफ़ी शौक था। वह रात को ठंडी जगह पर आग जलाकर उसके चारों ओर बैठकर मनोरंजन करते थे। इसके लिए वह एक लकड़ी में बारीक तार बांधकर बजाते और आग का लुत्फ उठाते। इस तरह के सीन अक्सर आपने फिल्मों में देखे होंगे। इनमें पुराने समय को दिखाते हुए लोगों को guitar बजाते हुए दिखाया जाता है। गौरतलब हो कि प्राचीन ग्रीक में guitar को कितारा कहा जाता था। बाद में यह शब्द दुनिया के सभी देशों में guitar के नाम से मशहूर हो गया। समय के साथ guitar में हुए बदलाव। संगीत का शौक शुरुआत से ही हर देश में रहा है। दुनिया के लगभग हर देश में संगीत सुना जाता है। हालांकि वह बात और है कि अपनी संस्कृति के अनुरूप संगीत की इन देशों में अलग पहचान है। जैसे यूरोपियन देशों में पॉप संगीत को ज़्यादा सुना जाता है तो भारत में लोग शास्त्रीय संगीत और सोलो गानों की दीवाने हैं। आगे जब देशों में संगीत की दीवानगी बढ़ने लगी तो संगीत में धुन बजाने के लिए उपकरणों की खोज होती चली गई। इस रूप में guitar ka aavishka हो चुका था। guitar के आविष्कार के बाद इसके रूप में कई परिवर्तन आए। पहले guitar एक सामान्य लकड़ी के टुकड़े पर कुछ तार बांधकर बजाया जाता था, लेकिन समय के साथ इसमें बदलाव आने लगे और लकड़ी के टुकड़े को छोटा आकार देकर इसे गोल कर दिया गया। फिर इसमें कई तारों को पिरो दिया गया, जिससे guitar में एक से अधिक धुन निकलने लगी। जब guitar में धुन अधिक निकलने लगी तो संगीत में इसकी उपयोगिता बढ़ने लगी। देखते ही देखते समय के साथ कई तरह के गिटारों का आविष्कार हो गया। guitar को दो प्रमुख श्रेणी में बांटा गया है। एक श्रेणी में ध्वनिक guitar तो दूसरी श्रेणी में इलेक्ट्रॉनिक guitar. आविष्कार के बाद से ध्वनिक गिटारों का चलन काफ़ी रहा है। यह बात और है कि इनके आकार और बजाने में काफ़ी बदलाव रहा है। ध्वनिक गिटारों में सभी वह guitar आते हैं, जो हाथों से तैयार कर बनाए जाते थे। ध्वनिक गिटारों में एक बात यह खास थी कि संगीतकार अपनी मर्जी के अनुरूप guitar में स्ट्रिंग यानी के तार डालकर उसे बजाता था। हालांकि ध्वनिक guitar की आवाज़ थोड़ी धीमी ज़रूर होती थी, लेकिन संगीत में ध्वनिक गिटारों की धुन संगीत में एक नई जान डाल देती थी। और इलेक्ट्रिक guitar की सबसे बड़ी खास बात यह थी कि इसमें एक ही समय में कई सारी धुनों को खोजा जा सकता था। इसके साथ ही इस guitar में नायलॉन के तारों का इस्तेमाल होता था, जिससे इसकी धुनों की आवाज़ ध्वनिक गिटारों के मुकाबले काफ़ी तेज होती थी।